नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सबके अपने YouTube चैनल डियर Guruji पर। सो गाइज़, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए यूपी स्पेशल समझ लो या आप ये समझ लो कि ज्योग्राफी के लिए बहुत सारे लोग कह रहे थे सर ज्योग्राफी का वीडियो ला करके दे दीजिए एग्जाम के पहले, तो सभी का स्वागत है। और आज के इस वीडियो में जल्दी जल्दी, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जल्दी जल्दी आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके ज्योग्राफी के होने वाले हैं वो मैं आपको करवा देता हूँ, जिससे एटलीस्ट आप लोग एग्जाम में वहाँ से जो क्वेश्चन अगर आपके कुछ आते हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं आज की इस वीडियो में। इसका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। कुछ क्वेश्चन इसके पहले मैं आपको ऑलरेडी करवा चुका हूँ, उसका भी पीडीएफ और आज के जो क्वेश्चन हैं उन सबका पीडीएफ एक साथ मिला करके मैं आपको दे दूंगा। तो पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम पर जुड़ जाइए। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को, जल्दी जल्दी करेंगे सर। यहाँ पर पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि सर क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत के राज्यों में कौन सा स्थान है। सभी को पता है सर, क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम यूपी की बात करते हैं तो भाई भारत के राज्यों का कौन सा स्थान है सर? चौथा स्थान है। बिल्कुल सही बात है। पहले स्थान पे आपका राजस्थान है, दूसरे पे मध्य प्रदेश है, तीसरे पे महाराष्ट्र है और चौथे पे आपका उत्तर प्रदेश आता है। इसी तरह अगला क्वेश्चन देखिए कह रहा है त्रिपुरा अपने उत्तर, दक्षिण और पश्चिम में किससे घिरा हुआ है। सभी लोग जवाब भी देते हुए चलेंगे सर, वैसे भी लाइव चल रहा है तो सभी लोग जवाब भी देते हुए चलेंगे सर। त्रिपुरा जो है अपने उत्तर, दक्षिण और पश्चिम में किससे किससे घिरा हुआ है, तो याद रखिए दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं सर बांग्लादेश, बिल्कुल सही बात है सर। त्रिपुरा जो है उत्तर पूर्व में भारत के एक राज्य है जो अपने उत्तर, दक्षिण और पश्चिम में बांग्लादेश से घिरा है और इसकी जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो लगभग आठ सौ छप्पन किलोमीटर है। ठीक है सर, आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो देखिए क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा कि बस्तर एक आदिवासी जिला है, ये किस राज्य में है। बस्तर की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, बस्तर जो है एक आदिवासी जिला है और आपको बताना है ये किस राज्य में है। तो याद रखिए दोस्तों बस्तर, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। छत्तीसगढ़, जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं छत्तीसगढ़, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो देखिएगा क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन देखिए क्या, क्या, क्या कह रहा है कि भारत के किस राज्य का सबसे लंबा समुद्री किनारा है। अगर हम बात करते हैं भारत के किस राज्य का सबसे लंबा समुद्री किनारा है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। इसका जो करेक्ट आंसर है सर आपका हो जाएगा गुजरात। तो यहाँ पर जितने भी साथी जवाब दे रहे हैं गुजरात, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर देखिए छः क्या पाँच क्या कह रहा है सर, पणजी जो है किस भारतीय राज्य की राजधानी है। क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है सर, पणजी किस भारतीय राज्य की राजधानी है। सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे, यहाँ पर जितने भी लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, तो बिल्कुल सही बात है सर। पणजी जो है दोस्तों आपका किसका सर, गोवा, बिल्कुल सही बात है। यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं गोवा, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है सर कि भाई अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का एक संघ शासित प्रदेश कौन सा है। क्वेश्चन नंबर छः, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का एक संघ शासित प्रदेश कौन सा है। सभी लोग सॉरी संघ शासित प्रदेश है और निकोबार में द्वीपों की संख्या आपको बतानी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा दोस्तों निकोबार में अगर हम द्वीपों की संख्या की बात करते हैं तो यहाँ पर टोटल 222 होनी चाहिए था, बट यहाँ पर 204 है, 19 है, अलग-अलग ऑप्शन आ रहे हैं। तो यहाँ पर अगर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह भारत एक संघ शासित प्रदेश है और निकोबार में द्वीपों की संख्या पूछ रही है, तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, इसका मैं देख लेता हूँ क्या हो सकता है सर बेसिकली। चलिए तो भाई इस क्वेश्चन को थोड़ा सा गलत कर करेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पर अंडमान निकोबार की अगर देखो दोनों मिला करके आपका 222 है, और निकोबार की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पर 18 द्वीप समूह है ना, यहाँ पर 19 दिया गया है, तो निकटतम आपका बी वाला करेक्ट हो सकता है। समझ में आ गया ना? तो ये थोड़ा सा अलग है भाई, 204 आपका अंडमान में है और 18 आपका निकोबार में है, तो 204 प्लस 18 मिलके टोटल 222 होते हैं, बट यहाँ पर 19 दिया गया है तो 19 को मान लेंगे, बट यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपका अट्ठारह होना चाहिए, ये चीज़ याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है कि भाई ढलाई और ऊनाकोटी किस राज्य के ज़िले हैं? फटाफट क्वेश्चन नंबर आठ सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। ढलाई और ऊनाकोटी जो हैं किस राज्य के ज़िले हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। तो याद रखिए दोस्तों, अगर इसकी बात करते हैं इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा सर, इसका जो करेक्ट आंसर है ढलाई की बात कर रहा है, ऊनाकोटी की बात कर रहा है, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सर। ऑप्शन नंबर जो इसका सी है करेक्ट हो जाएगा, त्रिपुरा। तो जितने भी साथी जवाब दे रहे हैं त्रिपुरा, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पर क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर नौ कह रहा है कि पोर्ट ब्लेयर, थोड़ा सा ब्लर है बड़ा आप सभी लोग जवाब दे सकते हैं सर, पोर्ट ब्लेयर किसकी राजधानी है? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, जवाब तो सभी लोग दे ही सकते हैं। पोर्ट ब्लेयर, जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है, तो बिल्कुल सही बात है सर। अगर हम पोर्ट ब्लेयर की बात करते हैं तो इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा sir, option number A, Andaman और निकोबार द्वीप समूह। यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर आपके यहाँ पर दस कह रहा है, भारतीय मानक मेरिडियन पांच राज्यों के माध्यम से गुजरता है, इनमें से कौन सा राज्य पांचों में से नहीं है? सभी लोग क्वेश्चन नंबर दस का जवाब देते हुए चलेंगे। और जिसको भी हिंदी वाली क्लास देखनी है इसके जस्ट बाद जो होगी, नीचे लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, पहला लिंक साढ़े नौ बजे हिंदी क्लास, उस पर टिक करके हिंदी की क्लास दे सकता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। क्वेश्चन नंबर दस जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो याद रखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस का जो करेक्ट आंसर है आपका क्या हो जाएगा, बिहार। तो ऑप्शन जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आज के इस और आज की हिंदी वाली क्लास में बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, ध्यान से देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह कि इनमें से कौन सी नदी भारत में पश्चिम दिशा में बहती नदी नहीं है। यहाँ पर एक चीज़ समझिएगा, पश्चिम दिशा में बहती नदी नहीं है। क्वेश्चन नंबर एक, ये आपका बेसिकली नदियों से या अपवाह तंत्र मान सकते हैं, उससे संबंधित क्वेश्चन है। चलिए जवाब देते हुए चलेंगे सर, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो इसका मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ भाई। अगर हम बात करते हैं पश्चिम दिशा के बारे में, तो भाई आपका जो नर्मदा नदी है, ताप्ती है, माही है, साबरमती है, लूनी है, ये सारे के सारे आपकी पश्चिम दिशा में बहने वाली नदी है। जबकि जो कृष्णा नदी है दोस्तों, कृष्णा नदी जो है ये महाराष्ट्र के पश्चिमी घाट में महाबलेश्वर से निकलकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है, यानी कि ये पूर्व दिशा में बहने वाली नदी है। तो याद रखिएगा ऑप्शन जो इसका डी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है सर, तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर दो कि नर्मदा के अतिरिक्त कौन सी दूसरी नदी अमरकंटक से निकलती है। बताइए, नर्मदा के अतिरिक्त कौन सी दूसरी नदी अमरकंटक से निकलती है।
बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। चलिए जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो याद रखिएगा अगर हम बात करते हैं इसके बारे में तो इसका जो करेक्ट आंसर है आपका क्या हो जाएगा सर? ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा बी, सोन नदी। बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सर। नर्मदा के अलावा सोन नदी का जो उद्गम है वो भी मध्य प्रदेश की अमरकंटक की पहाड़ियों से होता है और ये बेसिकली गंगा नदी की सहायक नदी है जो कि गंगा से पटना में जाकर के मिलती है। ठीक है सर, तो ऑप्शन जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पर। तो देखिए क्या कह रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है सर। निम्नलिखित में से किस नदी का समागम अरब सागर में है? बताइए सर, निम्नलिखित में से किस नदी का समागम जो है आपका अरब सागर में है? तीन जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो याद रखिएगा दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है आपका हो जाएगा नर्मदा। तो अगर हम बात करते हैं दोस्तों नर्मदा नदी के बारे में तो इसका जो समागम है आपका अरब सागर में है। ठीक है, तो जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए फटाफट यार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा आप लोग और लाइक करते हुए चलिएगा। क्वेश्चन नंबर चार देखिए क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना से नहीं मिलती है। जल्दी जल्दी करवा रहा हूँ इसी वजह से क्योंकि आपका पेपर लगा हुआ है परसों, तो सबको बेस्ट ऑफ लक अभी से ही। तो याद रखिए दोस्तों यहाँ पर यमुना से नहीं मिलती है। अभी मैंने आपको थोड़ा डिटेल में बताया था कि सोन नदी जो है आपकी गंगा नदी से मिलती है, यमुना से नहीं मिलती है। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है सर, तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। आते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। तो देखिए क्या कह रहा है, काबिनी, हेमवती और अमरावती कौन सी नदी की सहायक नदियाँ हैं? बताइए सर, काबिनी, हेमवती और अमरावती, इन सब के बारे में बताना है कौन सी नदी की सहायक नदियां हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, तो याद रखिए ये सारी की सारी जो नदियां हैं आपकी कावेरी नदी की, किसकी दोस्तों? कावेरी नदी की सहायक नदी है। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है सर, और कावेरी नदी आपको पता है ना कर्नाटक के कुर्ग जिले में स्थित ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलती है और कावेरी नदी की लंबाई कई बार पूछी जाती है, तो याद रखिएगा आठ सौ पाँच किलोमीटर है। ठीक है, आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो देखिए क्या कह रहा है कि कौन सी नदी पश्चिम तटीय मैदानों में प्रवेश करने से पहले दो सौ पचहत्तर मीटर ऊंची चट्टान से गिरती है और गरसोपा जलप्रपात बनाती है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। इसका बताइए करेक्ट आंसर क्या हो सकता है, बताइए फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। तो याद रखिए दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है हो जाएगा आपका शरावती। कई बार मैं आपको बता चुका हूँ जो शरावती नदी है वो कर्नाटक के शिमोगा जिले में स्थित अवतीर्थ नामक स्थान से निकलती है और इस नदी का जो बड़ा हिस्सा है वो पश्चिमी घाट में स्थित है। तो याद रखिएगा यहाँ पर जितने भी साथी जवाब दे रहे हैं शरावती, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा यहाँ पर क्या कह रहा है कि भाई दक्षिण भारत की नदियाँ प्रमुख रूप से निम्न में से कौन सा अपवाह तंत्र रखती हैं। फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। दक्षिण भारत की नदियाँ प्रमुख रूप से कौन सा अपवाह तंत्र रखती हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। तो बिल्कुल सही बात है सर, इसका जो करेक्ट आंसर है आपका क्या हो जाएगा सर? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा वृक्षनुमा। तो दक्षिण भारत की जो नदियाँ होती है वो बेसिकली वृक्षनुमा अपवाह तंत्र रखती हैं, या इसको द्रुमाकृतिक अपवाह प्रतिरूप भी कहते हैं। ठीक है सर, इस प्रतिरूप में क्या होता है कि जो मुख्य नदी होती है और उसकी जो सहायक नदियाँ होती हैं वो वृक्ष तथा उसकी शाखाओं जैसी आकृति का निर्माण करती है। तो यहाँ पर जितने भी साथी जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर आपके यहाँ पर नाइन कह रहा है कि भारत की तीन महत्वपूर्ण नदियों का स्रोत हिमालय स्थित मानसरोवर झील के निकट है, बताइए कि यह कौन सी नदियां हैं। बताइए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। भारत की तीन महत्वपूर्ण नदियों का जो स्रोत है वो हिमालय स्थित है, मानसरोवर झील के निकट स्थित है, यह बताना है कि कौन सी नदियाँ हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। तो बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, काफ़ी लोगों का जवाब आ रहा है। तो ऑप्शन जो इसका बी है करेक्ट हो जाएगा सर, ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु। तो जितने भी साथी जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ये बेसिकली इनका उद्गम स्रोत जो है हिमालय स्थित मानसरोवर झील के निकट है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पर। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस नदी की कुल लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी आपका ग्राम विकास अधिकारी में इस तरह क्वेश्चन, यही सेम क्वेश्चन आया था, बहुत बड़ा क्वेश्चन था, लोग देख करके डर गए थे। बट क्वेश्चन पहले एक बार समझ लो, पढ़ लो कि इस नदी की कुल लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है। यह तिब्बत यानी कि चेम युंग डोंग ग्लेशियर से यानी कि उससे शुरू होता है और जहाँ इसे शंगपो कहा जाता है और दिहांग नाम के तहत भारतीय क्षेत्र अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है। इसके प्रमुख सहायक नदियां भी दी गई है, सुबनसिरी, कामेंग, धनसिरी, मानस और तीस्ता। इस नदी का नाम बताना है। तो बेसिकली ये ब्रह्मपुत्र नदी की बात हो रही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कुछ लोग ऐसे क्वेश्चन पढ़कर ही जवाब दे रहे थे क्योंकि सबने पहले भी क्वेश्चन को देख चुके हैं, तो काफ़ी लोग यहाँ पर जवाब दे रहे थे सी ऑप्शन। तो यहाँ पर ये लोग बिल्कुल करेक्ट रहेंगे। सांगपो या ये बहुत ही अलग अलग दिखा गया है, तो कहीं कहीं आपको सांगपो कहा जाता है, बेसिकली तिब्बत में कहा जाता है सांगपो। तो यहाँ पर इस नदी को, तो ऑप्शन जो इसका सी है, बस इसको पकड़ना था सर। तिब्बत में आपको क्या कहा जाता है इसको सांगपो। बस अगर आपको ये चीज़ भी याद होगा तो आप लोग इस क्वेश्चन का जो आंसर है कभी गलत नहीं करोगे। तो याद रखिएगा ऑप्शन जो इसका सी है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है सर, निम्नलिखित में से कौन सी नदी थार यानी कि रेगिस्तान से होकर बहती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सर, कौन सी नदी आपको बताना है सर, थार रेगिस्तान से होकर के बहती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर बताइएगा क्या हो जाएगा सर, याद रखिएगा लूनी, बहुत ही इंपॉर्टेंट सर। तो आपकी जो लूनी नदी है वो आपकी रेगिस्तान से होकर के बहती है। तो यहाँ पर जितने भी साथी जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है सर कि भाई भारत की उच्चतम वार्षिक वर्षा कहाँ पर दर्ज की गई है। ये क्वेश्चन जलवायु से संबंधित है, भारत की जो भूगोल है जलवायु से संबंधित क्वेश्चन है और आपका लेखपाल परीक्षा में पूछा गया था। तो इसका जो करेक्ट आंसर है क्या हो जाएगा सर, बिल्कुल सही बात है सर, मासिनराम मेघालय। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा सर कि पश्चिमी विक्षोभ जिसके कारण उत्तर पश्चिम भारत में बारिश होती है उसका उत्पत्ति स्थल क्या है। फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। पश्चिमी विक्षोभ जिसके कारण उत्तर पश्चिम भारत में बारिश होती है उसका उत्पत्ति स्थल क्या है। जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया, तो याद रखिएगा उसका उत्पत्ति स्थल जो है आपका भूमध्य सागर है। तो यहाँ पर जितने भी साथी जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, देखिए क्या कह रहा है कि भाई मिट्टी का कटाव सर्वाधिक किस प्रकार की मिट्टी में होता है। सभी लोग बताते हुए चलिए सर, जो मिट्टी का कटाव है वो सर्वाधिक किस प्रकार की मिट्टी में होता है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सर। जो मिट्टी का कटाव होता है सर्वाधिक जो होता है आपका, यहाँ पर सिल्ट मिट्टी है, बलुई मिट्टी है और मटियार दोमट मिट्टी, चारों ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हैं। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है सर, तो यहाँ पर मिट्टी का कटाव इन तीनों तरह की मिट्टियों में होता है। ठीक है, चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो देखिए क्या कह रहा है सर, ये अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर पूछ रहा है कौन सी मिट्टी भारत में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। इसका जवाब तो I hope सबको पता होगा, ये युवा कल्याण और विकास दल अधिकारी 2018 वाले पेपर में पूछा गया क्वेश्चन है। सेम यही क्वेश्चन पूछा गया था, कौन सी मिट्टी भारत में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो याद रखिएगा दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर है आपका हो जाएगा जलोढ़ मिट्टी। तो दोस्तों जो जलोढ़ मिट्टी है वो भारत में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। क्लियर है दोस्तों। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो देखिए क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर आपका तीन कह रहा है कि परिक्षेत्रीय मृदा को और क्या कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। परिक्षेत्रीय मृदा को और क्या कहते हैं। तीन जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो याद रखिए दोस्तों, परिक्षेत्रीय मृदा की अगर हम बात करते हैं तो इसको और हम लोग ट्रांसपोर्टेड मृदा भी कहते हैं। तो यहाँ पर जितने भी साथी जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ट्रांसपोर्टेड मृदा, ये बेसिकली जोनल सॉइल इसको हम लोग बोलते हैं, क्षेत्रीय मृदा भी इसको कहते हैं। और तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर एक देखिए ऑप्शन आया है अल्यूवियल मृदा। ये जो मृदा होती है इसको ओजोनल मृदा बोलते हैं। क्या बोलते हैं सर? ओ, अजोनल या अजोनल या कभी कभी ओजोनल बोला जाता है। ये अजोनल सॉइल्स जो होता है इसको बोला जाता है। और यहाँ पर ड्रिफ्ट मृदा जो दिया गया है इसको भी अजोनल मृदा ही कहते हैं। ठीक है, आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर आपका चार कि निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीय धरती पर सफलता से उगाया जा सकता है। देखिए क्वेश्चन ध्यान से समझिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीय धरती पर सफलता से उगाया जा सकता है। तो याद रखिएगा दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर है आपका क्या हो जाएगा, खीरा। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अम्लीय धरती पर सफलता से खीरा जो है आपका उगाया जा सकता है। ठीक है, आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो देखिएगा क्या कह रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत के कोई कोई क्षेत्रों में लाल मिट्टी पाई जाती है। भारत मिट्टी के लाल रंग होने का मुख्य कारण क्या है। चलिए सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर, मिट्टी का जो लाल रंग है उसके होने का मुख्य कारण क्या है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिए दोस्तों, मिट्टी के लाल रंग होने का मुख्य कारण सिंपल सा एक है सर, फेरिक ऑक्साइड की उपस्थिति। तो बेसिकली जो लाल मिट्टी का निर्माण होता है वो बहुत सारे परिवर्तन होते हैं, जो जलवायु परिवर्तन होते हैं उसके परिणामस्वरूप होता है। और ये बेसिकली मिट्टी में सिलिका होता है, आयरन होता है, और यहाँ पर लाल रंग का जो मेन कारण होता है वो आपका फेरिक ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। लेकिन जब जल में डाल दो तो थोड़ा सा पीला दिखाई पड़ता है क्योंकि वो जलायोजित होने के कारण। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है सर, ये आपका प्राकृतिक वनस्पति से है कि बिनसर का जंगल। ये क्वेश्चन आपका कनिष्ठ सहायक 2016 वाले में और 2018 वाले दोनों पूछा गया था कि बिनसर का जंगल भारत के किस प्रदेश या केंद्र शासित क्षेत्र में अवस्थित है। बिनसर का जंगल, याद रखिएगा दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा जो बिनसर का जंगल है वो आपका उत्तराखंड में स्थित है। कहाँ पे दोस्तों? उत्तराखंड में स्थित है। तो जितने भी साथी जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पर क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर दो कह रहा है कि भारत में कुल वन क्षेत्र कितने हैं। बताइए सर, भारत में कुल वन क्षेत्र कितने हैं? फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। तो याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। भारत में कुल वन क्षेत्र देखिए एक छिहत्तर पचासी है, छिहत्तर पंचानवे और छाछठ पैंसठ है। बट यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ भारत में जो कुल वन क्षेत्र है वो आपका जो 2018 के अभी रिपोर्ट आया था वो 70 के आसपास था। किसके आसपास था? 70 के आसपास था, 70 बयासी तिहत्तर, ये इतने वर्ग किलोमीटर है, जो कि यहाँ पर कोई भी इसके आसपास नहीं है। थोड़ा सा बी ऑप्शन आसपास है, बट यहाँ पर डी ऑप्शन जब दिया गया तो इसको टिक करेंगे, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है सर, आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो देखिए क्या कह रहा है कि वन विभाग के सर्वेक्षण के मुताबिक भारत का वास्तविक वन कवर भौगोलिक क्षेत्र कितना है। बताइए सर, फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। वन विभाग, देखिए वन विभाग के सर्वेक्षण के मुताबिक भारत का जो भौगोलिक क्षेत्र है, भौगोलिक क्षेत्र का परसेंटेज कितना है, ये क्वेश्चन आपको कई बार बताया जा चुका है ऑलरेडी, कई पेपर में आ चुका है। तो 24% के आसपास है, बट यहाँ पर देखा जाए तो 24 के आसपास यहाँ पर सिर्फ एक वाला एक ऑप्शन दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी। तो यहाँ पर सी को टिक कर देंगे सर। जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं इक्कीस दशमलव पाँच चार परसेंट, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है सर, तो यहाँ पर जितने भी साथी जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो देखिए क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चार कह रहा है कि भारत में निम्नलिखित में से किस प्रकार का वन जो है, वन का सबसे बड़ा क्षेत्र है। बताइए सर, भारत में किस प्रकार के वन जो है सबसे बड़े क्षेत्रों में है। तो सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सभी लोग जवाब दीजिए, क्या हो जाएगा सर इसका करेक्ट आंसर। तो जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है, तो याद रखिएगा उष्ण कटिबंधीय नम पर्णपाती। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं सर ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। उष्ण कटिबंधीय नम पर्णपाती वन, बिल्कुल सही बात है सर। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर, अब ये सिंचाई और नहरों से संबंधित क्वेश्चन है कि भारत में कुल सिंचित क्षेत्र, पहला क्वेश्चन है इस टॉपिक से, फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। भारत में कुल सिंचित क्षेत्र कितने हैं? चलिए फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। तो देखिए यहाँ पर एग्जैक्ट तो आपका ऑप्शन नहीं दिया गया, बट एक लगभग लगभग याद रखिएगा सैंतालीस परसेंट है तो पैंतालीस वाले पे हम लोग टिक कर देंगे। लगभग लगभग सैंतालीस परसेंट के आसपास है तो पैंतालीस को हम लोग टिक कर देंगे। तो इसका जो correct answer option number B हो जाएगा। वैसे यहाँ पर डी ऑप्शन भी हो सकता था क्योंकि दोनों लगभग लगभग पास में ही दे दिया है, बट यहाँ पर पैंतालीस आयोग ने भी सही माना है तो हम लोग सी पर टिक कर देंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि भाई सेंट्रीफ्यूगल पंप का पानी निकालने के लिए कब प्रयोग किया जाता है, बताइए। फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर। सेंट्रीफ्यूगल पंप का पानी निकालने के लिए कब प्रयोग किया जाता है? तो याद रखिए दोस्तों, जब पानी का जो स्रोत होता है, बस इतना याद रखिए, जब पानी का निकास जो होता है बहुत धीमा होता है और स्रोत जो होता है बहुत ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि भाई क्वेश्चन नंबर तीन, तीन नहीं आपका ये बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना से क्वेश्चन संबंधित है। कई बार आपके पेपर में ये सेम क्वेश्चन आपका पूछा गया है लेखपाल परीक्षा में, जूनियर असिस्टेंट के एग्जाम में और आपके UPPCS में कि भैया गंडक सिंचाई परियोजना किन प्रदेशों का एक संयुक्त प्रयास है। बताइए सर, जो आपका गंडक सिंचाई परियोजना है वो किन प्रदेशों का एक संयुक्त प्रयास है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिए दोस्तों, जो गंडक सिंचाई परियोजना है आपका उत्तर प्रदेश का है, साथ ही साथ किसका है सर? बिहार का है। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पर क्या, आपसे क्या कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में टिहरी बांध परियोजना किस देश के सहयोग से पूरी की जाएगी? भाई टिहरी बांध परियोजना सबको पता है, उत्तराखंड में स्थित है टिहरी बांध परियोजना। और ये क्वेश्चन आपका बेसिकली मैं आपके इसके पहले भी तीन से चार बार करवा चुका हूँ, तो इसका जवाब तो सही आना चाहिए सर, सोवियत रूस। बिल्कुल सही बात है सर, जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं सोवियत रूस, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भाई भाखड़ा बांध जो है किस नदी पर बना हुआ है? बताइए सर, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर, भाखड़ा बांध जो है किस नदी पर बना हुआ है? फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो याद रखिएगा दोस्तों, जो भाखड़ा बांध है वो आपका सतलुज नदी पर, कौन सी नदी पर दोस्तों? सतलुज नदी पर बना है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, चमेरा बांध जो है वो किस नदी पर बनाया गया है? फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे सर, जो आपका चमेरा बांध है वो आपका किस नदी पर बनाया हुआ है? क्वेश्चन नंबर आपका फोर, फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो याद रखिए दोस्तों, अगर हम बात करते हैं चमेरा बांध के बारे में, तो ये बेसिकली आपका बनाया गया कौन सी नदी पर? रावी नदी पर। बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, वो लोग यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे। चमेरा बांध हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में स्थित है और यह रावी नदी पर बनाया गया है। और इस परियोजना के द्वारा लगभग ग्यारह सौ मेगावाट, ग्यारह सौ मेगावाट का बिजली का जो उत्पादन है किया जा रहा है। समझ में आ गया सर? इस वीडियो में तो इतना ही। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सबसे हिंदी वाले क्लास में।